Kurukshetra में congress नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला के एक बयान से सियासी बवाल हो गया है। कैथल के गांव फरल में सुरजेवाला ने अभिनेत्री और सांसद hemamalini को लेकर विवादित बयान दिया, जिसके बाद हरियाणा महिला आयोग ने सख्ती सीखते हुए congress नेता को नोटिस जारी किया है और 9 अप्रैल को आयोग के सामने पेश होने के लिए कहा है। सुरजेवाला इंडिया अलायंस के उम्मीदवार सुशील गुप्ता के समर्थन में प्रचार करने के लिए फरल गांव पहुंचे थे। उनके बयान के बाद bjp हमलावर है। अभिनेत्री और हिमाचल की मंडी लोकसभा सीट से bjp के प्रत्याशी kanaganranaut ने कहा कि बात मोहब्बत की दुकान खोलने की हुई थी, लेकिन congress नफरत की दुकान खोल बैठी है। महिलाओं के प्रति गिरी हुई सोच रखने वाले congress के नेता हार की हताशा और कुंठा में अपने चरित्र का दिन ब दिन पतन कर रहे हैं। randeep surjewala के बयान पर पलटवार करते हुए bjp IT cell के प्रमुख अमित मालवीय ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि congress सांसद randeep surjewala ने hemamalini पर एक घृणित टिप्पणी की है। उनकी ये टिप्पणी न केवल hemamalini के लिए है, बल्कि ये बात सामान्य रूप से महिलाओं के लिए भी अपमानजनक है। इससे पहले राहुल गांधी ने मुंबई में एक संबोधन में कहा, हिंदू धर्म में एक शब्द है शक्ति। हम एक शक्ति के खिलाफ लड़ रहे हैं, जिसके बयान को लेकर bjp ने पलटवार किया था। कहा था राहुल को ना तो हिंदू धर्म की समझ है और ना ही लोकतंत्र की। और अब सुरजेवाला ने भी नारी शक्ति को लेकर फिर से ये बयान दे डाला है। congress के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद randeep surjewala ने कैथल के गांव फरल में जनसभा को संबोधित करते हुए hemamalini पर विवादित टिप्पणी की थी। हालांकि विवाद बढ़ने के बाद कई लोगों की आपत्ति आने के बाद सुरजेवाला ने मामले में स्पष्टीकरण भी दिया है।